हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश Abhipsa Education For Excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म आपका फिर से और जबरदस्त तरीके से स्वागत करूंगा, क्योंकि भाई कल एग्जाम है आपका, एक दिन बचा हुआ है, Science पढ़ना है, प्रेशर मन में आ ही रहा होगा बच्चा कि सर एक दिन बचा है, आप क्या पढ़े, कैसे पढ़े, कितना पढ़े, जितना पढ़े बच्चों सफिशिएंट है, बस अब आपको रिवीजन करना है। ये कब पढ़ लिए थे सर? हम पढ़ लिए थे पूरा फरवरी तक, जितना भी पढ़े वो जबरदस्त तरीके से पढ़ लिए थे। अब रिवीजन करना है तो मोटिवेशन ये लाइए मन में, क्योंकि हमने पहले पढ़ रखा है सर, अभी सिर्फ रिवीजन करना है, है ना। तो ये लाते भी फिर अगर आपको प्रेशर आ रहा है तो बच्चा ये समझ जाओ कि आपको सब चीज छोड़ के सिर्फ रिवीजन पे फोकस करना है। सब चीज खाना पीना भी त्याग दो कुछ देर के लिए, क्योंकि आपको रिवीजन करना है भाई। उसके बाद बीच में आप जैसे ही दो चैप्टर करोगे, रिवीजन ऐसे करते जाओगे कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता जाएगा, फिर समझ में आ जाएगा सर कि मुझे सब चीज समझ में आ रहा है, मुझे Preparation के लिए कोई दिक्कत नहीं हो रही है, मैं अपने Preparation अच्छे से कर रहा हूँ, ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा जब रिवीजन चालू करोगे, है ना। क्यों? क्योंकि आपने पढ़ाई कर रखा है बहुत पहले से भाई, अब रिवीजन करना है तो मन में प्रेशर लाना ही नहीं है, ठीक है। तो मैं ये बोलना चाहूँगा कि रिवीजन की जो बारी है उसी में आपको थोड़ा बहुत हेल्प करने के लिए हम और वन शॉट वीडियो लाए हैं भाई। किसके बारे में सर? टेंथ Science का हम आज वीडियो लाए हैं jeev vigyan के बारे में भाई। अब jeev vigyan में क्या है सर, ये जो आपका छह चैप्टर है उसके हम कुछ कुछ आउटलाइन देखेंगे और कैसे इसमें हम मुख्य फोकस करेंगे रिवीजन पे, किस पर, कैसे हम डायग्राम को अच्छे तरीके से बना सकते हैं और कुछ कुछ जो एग्जाम्स में जो आने वाले टॉपिक्स है उस पर भी चर्चा करेंगे। ज़्यादा लंबा डिस्कशन नहीं करेंगे। आज एग्जाम के एक दिन पहले आपको हम कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ नहीं देने वाले हैं। क्यों भाई? क्योंकि आज आपके मन में रिवीजन पे ज़्यादा क्या करना है, जोर देना है। तो आप रिवीजन पे बहुत अच्छे तरीके से जोर कर दीजिए और हमारे सिर्फ जो वीडियो है उसमें आप सिर्फ और सिर्फ हमारे साथ सहयोग करके क्या करना है बच्चा, आपको सिर्फ माइंड में रिकॉल करना है क्या क्या टॉपिक है, इस पर अभी चर्चा करेंगे, इस पर आपको सुनना है। और अगर आज कॉपी पेन लगाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ रिवीजन बस कर सकते हैं। और मन में ये चीज़ ला दीजिए भाई कि क्योंकि प्रेशर जो है आया है उसको दूर करना है सर, कब? जब मैं मेहनत करूंगी। तो भाई खाना पीना आप थोड़ा बहुत एक्सटेंड करोगे, थोड़ा बहुत तो चल जाएगा, लेकिन क्या करना है सर, रिवीजन करना है, क्योंकि आपका तबियत तो सही रखना है ये तो ठीक है, लेकिन मन में आलस भी नहीं लाना है, क्योंकि आपका ये फाइनल डे है बच्चा, ठीक है। तो आज ये मोटिवेशन का इस सेशन के साथ स्टार्ट करते हैं भाई, क्या कि एक दिन बचा हुआ है सर, मेरा पूरा जो साल है उसको रिवीजन, इस साल का जो जितना भी पढ़ा हूँ उसको निकालने के लिए मेरे पास सिर्फ 24 घंटा बचा हुआ है सर, उसको मैं आज कर सकती हूँ, कर सकता हूँ और मेहनत करना है, वो एक दिन बचा है बच्चा। तो क्या करना है भाई, हमें स्टार्ट करना है आज का ये सेशन बच्चा। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं jeev vigyan का। तो सबसे पहले चैप्टर कौन सा है सर jeev vigyan में, वो है अध्याय एक, जीवों का विकास के बारे में। तो भाई हम इसके बारे में बात कर लिए और आप पढ़ लिए भी होंगे तो भी हम चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले दिन बता दिया था कि ये इजी चैप्टर में से एक है भाई। खैर छोड़ो, वो बात की बात है, कौन कौन से चैप्टर से पारिस्थितिक तंत्र भी है और ये जो आपका जो physics वाली पोर्शन है वो कुछ इजी कर लिए होंगे बच्चा आप ना, लेकिन फिर भी कुछ ऐसा है जो जिसके बारे में जानना जरूरी है तो देख लेते हैं। तो हम ये जानते हैं जियो के विकास में सबसे ज़्यादा हम पढ़े किसके बारे में सर, डार्विन सर के बारे में पढ़े थे, है ना, और डार्विन सर के बारे में पढ़े थे ये तो पता ही है सर, और कैसे जियो का विकास हुआ था इसके बारे में पढ़े थे, और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक था जिसके बारे में हमें देखना जरूरी है, और कुछ ऐसा टॉपिक्स है जो सीक्वेंस से हमने पढ़ रखा है और पढ़ना भी क्या बचा हुआ है। तो आपको क्या करना है बच्चा, तो रिविजन करना है। तो रिविजन कहाँ से करेंगे सर, जियो के विकास अध्याय के अंतर्गत हमें पढ़ना है सर कि आवास और उसका प्रभाव क्या क्या इफेक्ट पड़ा था उसके बारे में हमने देखा है भाई। प्लेलिस्ट में अच्छे से देख लेना आप, आप जाइए हमारे यूट्यूब चैनल में, हमने प्लेलिस्ट में इसको अच्छे से करा दिया है। दो नंबर क्वेश्चन, एक नंबर क्वेश्चन जितना हम करा दिया बच्चा। तो ये जो सीक्वेंस है उसका रिवीजन देख लेते हैं। फिर क्या जो सफर था, बीगल का सफर कैसे किया था किसने भाई, डार्विन सर ने, उसका अनुभव क्या बोला था, वो चार से पांच पॉइंट जो जिसने हमने कराया था आपको, उसको इसके बारे में भी पूछा जा सकता है, जो कि रिविजन में आप कवर कर सकते हो। आप बिल्कुल बुक से एक बार रिपीट करिए, क्लियर हो जाएगा। फिर उसका अवलोकन क्या किया था सर, फिर वहां जब गया था गलापागोस जो गया था उसमें कैसे जीव जंतु का साइज कैसा था सर, उसके बाद वो कैसे इफेक्ट पड़ता है, उसका उसका साइज में क्या दिक्कत होती है, मतलब दिक्कत तो नहीं होती लेकिन कितना कितना कमी, कितना कितना ज्यादा आता है उसकी मात्रा, उसको भी आपको फोकस करना है। और क्या सर, सजातीय लक्षणों का अवलोकन करना है, जिसमें सजातीय लक्षण और समवृत्ति लक्षण के बारे में हमने पढ़ा था, जिसे क्वेश्चन में कराया हूँ बच्चा, ठीक है। और क्या सर, <clears throat> उसके बाद हमें पढ़ना है विकास का सिद्धांत। उसके बाद हमें देखना है किसके बारे में, प्रजातिकरण के बारे में देखना है बच्चा। किसके बारे में भाई, प्रजातिकरण के बारे में देखना है, जिसे क्या बोलते हैं भाई, और अनुकूल और प्रजाति क्या है एक और प्रजातिकरण, जिसे बोलते हैं अडॉप्शन एंड स्पेशलाइजेशन। मैं बताया था बच्चा इसके बारे में, ठीक है। तो ये सब के बारे में हमें पूरा देखना है किसमें, इस चैप्टर नंबर एक में, अध्याय एक में बच्चा, ठीक है। तो ये सब कुछ बेसिक्स जानकारी था, और आपको जो दो नंबर का क्वेश्चन आने वाला है भाई वो इससे कवर हो जाएगा, ठीक है। अध्याय एक का ये थोड़ा बहुत आउटलाइन हमने देख लिखा, ठीक है, क्लियर हुआ। अब देखते हैं सर अध्याय दो में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। अध्याय दो मतलब क्या, Biology का जो देखे तो वो अध्याय पांच है, जिसको आपको करने के लिए मैं बोला था भाई, कब, टेंथ ऑफ मार्च को कर लीजिएगा बोला था, ठीक है। अगर नहीं भी किए होंगे तो देख लेते हैं सर कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज क्या है सर, वो हमारा पर्यावरण की चीज के बारे में हमें पता है सर, पूरा इन्वायरमेंट, पूरा क्या पर्यावरण के बारे में, ठीक है। तो ये पर्यावरण के बारे में आवाज में थोड़ा भारी आ सकता है क्योंकि थोड़ा कोल्ड हो गया है भाई। हाँ, तो ये इन्वायरमेंट, अब सर इन्वायरमेंट के बारे में क्या पढ़े थे हमने, हमने पढ़ा था सर कि ये जो परी प्लस आवरण होती है, परी प्लस आवरण जिसे क्या बोलते हैं भाई, ये बोलते हैं सर पर्यावरण। क्या बच्चा, पर्यावरण, हमारे आसपास के वातावरण में होने वाले इफेक्ट, इसके बारे में इस चैप्टर में हमने पढ़ रखा है भाई। इसको आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, रिवीजन करना है, क्विक रिवीजन करना है आपको। क्या है सर इसमें, इसमें आपको ये सर क्या पूछा गया था, पारिस्थितिक तंत्र किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट है सर। कब पूछा था, बाईस में भी पूछा गया था सर। क्या पूछा था भाई, वो बोला कि किसे बोलते हैं, तो इसका डेफिनेशन दे देना है इजिली तरीके से, और उसका क्या घटक होते हैं सर, जैविक घटक और अजैविक घटक, इसके बारे में बता देना है। फिर पता चलता है सर कि उत्पादक, उपभोक्ता और घटक होती है, इसका डेफिनेशन क्लियर कर देना। और पता चलता है सर उपभोक्ता भी मैं तीन भाग में बांट सकता हूं, कितने भाग में बच्चा, तीन भाग में। देख लो कौन कौन सा, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। इसके बारे में आप वन हंड्रेड परसेंट जानकारी ले लेना, दे देना बच्चा, फिर आपको मिल जाएगी भाई पूरे पूरे मार्क्स, ठीक है। यहाँ तक की जानकारी पता है, प्लेलिस्ट में जाकर देख लो, जानकारी लेना है आपको, प्लेलिस्ट में अच्छे से करा दिया हूँ भाई। रिविजन हो रहा है मतलब ये समझिए कि आपके माइंड में ये चीज आ रहा है, बारी बारी से ये चीज रिवीजन हो रही है, मतलब आपके माइंड में ये चीज आना चाहिए। अगर नहीं भी आ रहा है बच्चा तो आप ये करना, ये वीडियो देखने के बाद तुरंत आपको पढ़ने बैठ जाना और इस सब टॉपिक को अच्छे से रिवीजन करना है, अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई? चलो देखते हैं सर और क्या आता है सर। ये पता चलता है सर कि कैसे ये जो है श्रेणी बनाता है सर, श्रेणी बनता है कैसे, जो आपके छोटे छोटे कीड़े मकोड़े को खाने वाले जो चूहा है, चूहा को खाने वाला जो सांप है, सांप को खाने वाला गिद्ध है सर, और गिद्ध को खाने वाला जो है आपके लोमड़ी है सर, और लोमड़ी को खाने वाला शेर है सर। ये कैसे खाद्य श्रृंखला बनाती है इसके बारे में पूरा डिटेल्स आपको फुल वीडियो जो है आपको लिंक मिल जाएगा बच्चा, वहां से आप देख सकते हैं, ठीक है। ये सब का पूरा मैं पूरा डिस्कस किया हूँ भाई, इसके बारे में भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, बहुत ही सरल है, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई सर। इसके बाद पता चलता है सर अध्याय पांच के बारे में पता चलता है सर क्या कि उसके उसमें क्या क्या और है जो बच गया है। तो देखो भाई क्या क्या बच्चा, अंतर संबंधों का अध्याय कर रहे हैं, इसमें कैसे इंटरलिंक है चीजें, साथ में पारिस्थितिक तंत्र क्या अभिप्राय है ये सब पढ़े थे। और ध्यान के खेत, सॉरी धान है ना, ध्यान हो गया है, है ना, धान के खेत में, धान के खेत में पारिस्थितिक तंत्र कैसा होता है इसके बारे में पढ़ना है, है ना। और साथ में हम देखते हैं भाई क्या क्या है सर, पारिस्थितिक तंत्र के पिरामिड जो बनता है, है ना, जो क्या बनता है बच्चा, पिरामिड बनता है सर, एक ये ऐसा बनता है और एक होता है उल्टा पिरामिड बनता है, इसके बारे में पढ़ना है। फिर साथ में आप देख सकते हैं क्या आप पोषक स्तर, पोषक चक्र, पारिस्थितिक तंत्र में मनुष्य के हस्तक्षेप क्या होता है सर, इसके बारे में आप पूरा देख सकते हैं। ये जो आपके चैप्टर में ये हंड्रेड परसेंट कवर अप हो जाएगा इससे बच्चा, ठीक है। रिविजन कर सकते हैं अच्छे जबरदस्त तरीके से करिएगा। और इसको सीक्वेंस से मैं पढ़ाया भी हूँ, आप देख सकते हैं भी, अगर आपको टाइम मिलता है तो, नहीं तो फिर बच्चा रिवीजन के लिए बेस्ट है, आप सुन लिए सफिशिएंट है, आप बिल्कुल पढ़िए, अच्छे से हो जाएगा क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सर क्या, जैविक प्रक्रिया अध्याय नंबर आठ है, नियंत्रण एवं समन्वय, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सर, इससे एक क्वेश्चन आता है जो डायग्राम बनाने में सहायक होगी, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। देखते हैं भाई क्या सर, जैविक प्रक्रिया नियंत्रण, कंट्रोल वाली बात आती है सर, तो कंट्रोल में मेरा सबसे पहले जाता है क्या, मैं जबरदस्त तरीके से इसको बताया था, किसके बारे में, दिमाग के बारे में बताया था, फिर भी आज थोड़ा सा और डिस्कस करूंगा मैं इसके बारे में। हाँ तो मैं बता रहा था कि दिमाग, दिमाग में हम क्या करते हैं सर, संवेदी तंत्र, जो संवेदी कोशिका होती है वो कहाँ से लिंक होती है सर, आपके ब्रेन से, ब्रेन में लिंक होती है सर। और एक क्या होती है, कोशिकाएं के बारे में डायग्राम पूछा गया था आपके दो हज़ार बाईस में भी पूछा गया था, बीस में पूछा गया था सर। ये सब पूरा क्लियर रखना है बच्चा, पूरा इस चैप्टर में है ये, ठीक है, आपको घबराना नहीं है। और साथ में क्या है बच्चा, और देख लो इसमें क्या क्या है सर, मनुष्य में सूचनाओं का संचार व्यवस्था जिसके अंतर्गत हमने पढ़ा था ब्रेन के बारे में, और क्या पढ़ा है, तंत्रिका कोशिका की संरचना है ना, जो संरचना है बच्चा, ये इसके बारे में पूछा है। और संवेदी अंग, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है भाई, जो आपके सिलेबस में पूरा कवर अप है ना, ठीक है। और मेरुरज्जु की संरचना और कार्य, इसके बारे में भी पूछ देता है एग्जाम में, हंड्रेड एंड टेन परसेंट इंपॉर्टेंट में से एक क्वेश्चन है भाई। अब आप बोलोगे सर कैसे यही क्वेश्चन आया है क्या, तो भाई गारंटी हम नहीं दे रहे हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट है, आपको करना है, भूल के नहीं जाना है, एक बार कम से कम देख के आना, एक बार पढ़ के जाना है बच्चा, ठीक है। मस्तिष्क और उसकी भूमिका, सूचनाओं का आवागमन, उद्दीपन में प्रति, प्रतिक्रिया, भाई मैं इसका लिंक दे दूंगा आपको, मैं अच्छे समझाया हूं इसके बारे में। और साथ में मनुष्य में हार्मोन द्वारा सूचनाओं का आवागमन होता है, देख लो भाई क्या हार्मोन्स की नियंत्रण होती है सर, पौधों में नियंत्रण समन्वय होता है, जाइलम फ्लोएम के बारे में बताया था मैं, ठीक है, देख लो। चलो अभी इसके बारे में डिस्कस करते हैं, क्या होता है भाई ये। तो सर हमें पता चलता है सर कि हमारे जो प्रमस्तिष्क है, है ना, वो ऊपरी भाग होती है, ये खोपड़ी होती है, ऊपर में जो कवर अप होता है ना, देखो ये कपाल खोपड़ी, परेश रावल बोलता है हेरा फेरी में क्या खोपड़ी तोड़ रहे करके, है ना, वही वाली खोपड़ी की बात कर रहा है। खोपड़ी, खोपड़ी जो पूरा कवर रखता है किसको भाई, आपके पूरा ब्रेन को, है ना, वो ऊपर वाली भाग है। फिर प्रमस-, प्रमस्तिष्क जो देखो अंदर का जो बीच वाली भाग है उसको बोलोगे प्रमस्तिष्क। फिर मध्य मस्तिष्क कैसे है, ये जो पोर्शन है बीच वाली, ये मध्य मस्तिष्क। और नीचे में देखो पाद म-, देखो पाद मस्तिष्क देखो अंतर्गत मतलब नीचे में जिसे पीयूष ग्रंथि पाया जाता है, पश्च मस्तिष्क बोला जाता है, ठीक है, ये नीचे में है। फिर इधर से जुड़ा होता है किससे सर, मेरुरज्जु से। अब आप बोलोगे कि सर इसका डायग्राम कैसे बनाना है, तो मैं साफ साफ बोल दूं, डायग्राम बनाने को आपको कोई क्या नहीं करना है, प्रेशर फील नहीं करना है। क्यों? आपको एक पेज कंप्लीट एक पेज में आप पूरे डायग्राम को अच्छे से लिख सकती है। आपको दिमाग नहीं लगाना है कि सर मैं इतना छोटा सा बनाऊं, इतना बड़ा सा बनाऊं, नहीं, आपको एक कंप्लीट पेज में जैसे साइज दिख रहा है पूरा बना सकते हो बच्चा। अगर आपको डायगोनल बनाना है तो सॉरी डायगोनल बोलता हूँ जी, आपको अगर जैसे देखो ये पेज है कंप्लीट है ना, आपको देखो आपका ए फोर साइज का पेपर ऐसा रहता है, है ना, अगर आपको ऐसा बनाना है तिरछा ऐसा बनाना है ना, मतलब ऐसा हॉरिजॉन्टल बनाना है तो भी हॉरिजॉन्टल बना सकते हो, लेकिन आपको सुस्पष्ट एकदम बारीकी से अच्छा तरीके से बनाना है, भले आपको पंद्रह मिनट लगे भाई, है ना। लेकिन ये है कि उसका थ्योरी भी लिखना भूलना नहीं है, क्योंकि जो मार्क्स आपको थ्योरी में मिलेगा सर वो आपको डायग्राम में मिलेगा, जो डायग्राम में मिलेगा वो थ्योरी से बस से नहीं मिलेगा, अलग अलग मार्क्स जुड़ता है, मैं तो बताया था इसके बारे में, है ना। तो ये करना है और एक एक चीज को मेंशन करना कि सर ये कहाँ से कहाँ तक है, उसके बाद ये बोल देना नीचे में कि मध्य मस्तिष्क नीचे में आउटलाइन बना देना, उसके बारे में बता देना, ये सब आपको करना है। क्लियर बच्चा? ठीक है, अब देखो नेक्स्ट, हाँ अब देखो नेक्स्ट चैप्टर आ रहा है सर, कौन सा, पोषण परिवहन श्वसन एवं उत्सर्जन के बारे में। इसमें से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं जो कि डायग्राम बेस्ड रहता है, मैं ज्यादा चर्चा नहीं करूंगा, वीडियो लंबा नहीं करने वाला मैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन का बस मैं डील कराने वाला हूं यहाँ, मैं बहुत सारा क्वेश्चन करा दिया हूं भाई, आपके पहले से प्लेलिस्ट तैयार है जिसमें उसमें करा दिया। और, और ज्यादा जानकारी लेना है तो ऐप में आइएगा, अभी तो टाइम नहीं है आपके पास, लेकिन आपके जूनियर है, आपके भाई लोग हैं, उनको बोलिएगा हमारे ऐप में आके पूरा डिटेल्स का पूरा एनालिसिस और डिटेल्स पढ़ ले हमारे ऐप में, ठीक है। चलो बात करते हैं भाई अध्याय सात में। सर इसमें क्या क्या है सर, अंग तंत्रों का विकास कैसे डेवलपमेंट होती है सर, कोशिकाएं है ना, मनु-, मनुष्य में जैविक प्रक्रिया क्या क्या होती है, चलना खेलना कूदना से लेकर हर चीज करता है मनुष्य, क्या क्या करते हैं सर, उसके साथ साथ पाचन और उससे जुड़ी व्यवस्था है, कैसे डाइजेशन कर लेता है सर, कैसे आंत रहता है, कैसे उसके क्या भाई मलाशय तक कैसे आप खा रहे हो वो पहुंच रहा है, ये सब के पूरा डिटेल्स इसमें। साथ में पाचन की प्रक्रिया इंपॉर्टेंट है, ये सब पूरा क्या है बच्चा हंड्रेड परसेंट आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है भाई, ये सब आपको क्या करना है भाई पढ़ के जाना है। और क्या है परिवहन तंत्र, हृदय की भूमिका क्या है, हृदय मैं इसके बारे में बताया था, क्या सीरा धमनी, इसका कैसे बाहर नीला दाया नीला, ये सब कैसे होता है, ये सब के पूरा क्वेश्चन आता है इससे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है बच्चे, इसको आपको देख के ही चलना है, रिवीजन करना ही है आपको अच्छे से, ठीक है।
साथ में ये कुछ क्या है, श्वसन तंत्र उससे जुड़ी व्यवस्था है और उत्सर्जन तंत्र उससे जुड़ी संरचना है क्या, कैसे आपका वृक्क है ना, वृक्क और आपका क्या भाई जो नेफ्रॉन की संरचना, ये सब क्वेश्चन मैं अभी लाया नहीं हूँ, इसमें डिस्कस भी नहीं करूंगा, लेकिन मैं डिस्कस पुराने वीडियो में क्यों इंपॉर्टेंट में से एक है, मैं आपको अभी से बता दिया हूँ भाई, वो इंपॉर्टेंट है, है ना। <clears throat> हाँ, फिर क्या है सर, परिवहन तंत्र से जुड़ी संरचना है, देख लेते हैं भाई क्या है सर। ये आपको दिखाई दे रहा है बच्चा और ये आपको दिखाई दे रहा है पाचन तंत्र का, देखते हैं बारी बारी से क्या है सर। मुख गुहा, मुख गुहा, आप बोलोगे सर इस डायग्राम को मैं कैसे बताऊंगा, तो भाई फिर एक पेज लेना कंप्लीट, जो बड़ा डायग्राम है उसके लिए एक पेज आप छोड़ सकते हो भाई, उस एक पेज में अच्छे से लिख बना सकते हो। आपको क्या करना है सर, पूरा बनाना है स्ट्रक्चर के लिए आपको क्या है, मुख गुहा से लेकर मुख, फिर ये क्या है जी आपका जो ग्रंथिया है वो कैसे गया है नीचे तक, और आपका क्या है ग्रहणी, पित्ताशय, यकृत, ये पूरा आपको सीक्वेंस को ए टू जेड बताना है, ये कैसे ये रैंडमली घुमा है कि कैसे सीक्वेंस से घुमा है, आपको बताना है जो आपके पेट में रहता है भाई, हर चीज के बारे में आपको आज डिस्कस कर ही देना है बच्चा, आज मतलब कल डिस्कस कर देना है, कल तेरह मार्च को, है ना, थर्टींथ मार्च को आपका science का पेपर है बच्चा, ये सबको करके ही आना है, लिख के ही आना है, छाप के ही आना है, जबरदस्त तरीके से करके आना है, ठीक है, क्लियर। फिर ये पूरा ए टू जेड जो है क्या किसे बोलते हैं सर, कृमि रूप में परिस का, और ये कैसे नीचे जाता है सर, ये पूरा आपको ए टू जेड एक्सप्लेन करना है, ठीक है बच्चा, ठीक। उसके बाद बात करते हैं अध्याय चौदह का। अब इसमें क्या होता है सर, ये बोलता है सीधा प्रजनन, वृद्धि और परिवर्तन के बारे में। तो हर चीज जो इंसान आज क्या हो भाई, आज रिप्रोडक्शन हो रहा है, हर इंसान अपने समान जीव उत्पन्न कर रहा है, उसमें से कैसे क्वेश्चन आता है सर, तो मैं बता दूं भाई कैसे एक क्या होता है शुक्राणु जो है अंड वाहिनियों से क्या होता है जुड़ के कैसे एक बेबी का प्रिपरेशन करता है, कैसे ये बेबी फॉर्मेशन होता है, ये पूरे चैप्टर में डील किया हुआ है भाई। इसके बारे में दो से तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कैसे लिंग का निर्धारण होता है सर, है ना, मेंडल सर के बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं, है ना, कैसे लिंग का निर्धारण होता है, और, और हमें पता चलता है सर कि ये बच्चा जो बनता है वो कितने दिन में कंप्लीट होता है, ये सब पूरे चैप्टर में दिया हुआ है, हमने इसमें पूरा पढ़ रखा है बच्चा। और साथ में क्या क्या और बचा है भाई, इसमें हम देखते हैं सर, ये जो है बताता है कैसे वृद्धि होती है, उसका हार्मोनल चेंजेस कैसे आता है, कैसे बच्चे जो है दस से चौदह साल की उम्र में कैसे उनके वॉइस के आवाज़ में भारीपन आ जाते हैं, गर्ल्स के वॉइस से लेकर उनके सॉफ्टनेस आ जाती है, और क्या बॉडी में हार्मोनल चेंजेस होती है, इस सब के पूरा जानकारी है इस चैप्टर में, आपने पढ़ रखा भी होगा, है ना। फिर बारी बारी चल रहा है, फिर पता चलता है सर कि कैसे नर और मादा की भूमिका है इस दुनिया में, इस पूरे वर्ल्ड में। साथ में वृद्धि और परिवहन कैसी होती है, परिवर्धन कैसी होती है, नर और मा-, मादा में वृद्धि का परिवर्धन। साथ में क्या बोलते हैं सर कि उनके जनन अंग क्या होती है और उसके निषेचन की प्रक्रिया क्या होती है, इसके बारे में भी एक्सप्लेनेशन पूछा जा सकता है। ज़्यादातर पूछा नहीं आता, लेकिन आपको याद रखना है, बना के भी आना है इसके बारे में। अलैंगिक प्रजनन और समसूत्री विभाजन के दो नंबर के क्वेश्चन आते हैं सर, ये सब भी करना है इस चैप्टर का, ठीक है। और सेक्सुअल और एसेक्सुअल के रिप्रोडक्शन के बारे में भी आपको जानकारी देना है इस चैप्टर में, आपको देख के चलना है बच्चा, ठीक है। ठीक है, आप देखते हैं क्या है सर, हाँ ये पौधों में कैसा होता है सर, ये इस बारे में बात कर लेते हैं सर। मादा जनन इकाई कहाँ है भाई, ये बीच वाली सेंटर कहलाता है, इसको क्या करना। अब बोलोगे सर इसके लिए भी एक पेज छोड़ दूं, भाई इसके लिए आधा पेज में छोटा सा डायग्राम बन सकता है ये, इसके लिए पूरा एक पेज छोड़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और अच्छा हाँ, मन में आएगा सर कि नेफ्रॉन की संरचना, है ना, मूत्राशय और वो जो आपका जो बनाया था वृक्क वाली संरचना उसको कितने, तो भाई उसके लिए आप अगर लगता है बड़ा बड़ा डायग्राम है तो उसके लिए आप कंप्लीट एक पेज छोड़ सकते हो भाई, उसके लिए एक पेज बना सकते हो, एक पेज में आप लिख सकते हो। लेकिन छोटा छोटा डायग्राम के लिए एक पेज छोड़ने की जरूरत नहीं है आपको। आप कर सकते हो क्या भाई, आप सिर्फ आधा पोर्शन में, मतलब क्या एक कंप्लीट कॉपी है सर, इतने में आप पूरा डायग्राम को बना सकते हो और नीचे में उसके बारे में थ्योरी लिख सकते हो। क्लियर हुआ बच्चा? ठीक है, हाँ। तो देखो बीच वाली लाइन वर्तिका कहलाती है, ये तो बताया था मैं। वर्तिका अगर देखो ऊपर वाली लाइन परागकण ऊपर में कोई लेके आ रहा है भाई, मधुमक्खी छोड़ दिया सर। फिर परागनाल के अंतर्गत क्या हुआ सर, अंडाशय में जाकर बीजांड में जाकर भाई क्रिया करके क्या कर रहे हैं सर, ये अपना निषेचन की प्रक्रिया कर दे रहा है। ठीक है, ये तो पूरा पता चला। फिर क्या पता चलता है सर, हमें बात आती है, फिर नया क्वेश्चन बनता है सर कि गर्भवती महिलाओं को लेकर आता है क्वेश्चन कि उनको क्या क्या सावधानी रखना चाहिए। ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था सर, जिसका डील कर चुका हूँ मैं, लेकिन फिर भी मैं रिपीट कर दूँ कि उनको क्या क्या सावधानी रखना चाहिए सर, उनको एक्सरसाइज करना चाहिए प्रॉपर, पानी पीना चाहिए प्रॉपर, हैवी वर्क नहीं करना चाहिए, ये सब के बारे में डिस्कस किया था। तो ये सब इस चैप्टर में आता है। ठीक है बच्चा, क्लियर हुआ। अब लिखना कैसे सर, ये पूरा थ्योरी है भाई, इस चैप्टर से थ्योरी आ सकता है, उसको अच्छे से लिखना है, लेकिन डायग्राम वाले क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है। ठीक है, क्लियर। अब देखते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सर, अनुवांशिकी जनकों से संतान तक, ये क्वेश्चन इस, इससे कैसे आता है सर, वो आता है मेंडल सर के द्वारा आता है। अब बोलोगे मेंडल सर के क्या है भाई, मेंडल सर ने क्या डिस्कस किया था, मैं आपको लिंक दे दिया हूं, वहां से आप देख सकते हो बच्चा अगर देख रहे हैं तो, नहीं तो फिर मैं बता दूं मेंडल सर का जो क्वेश्चन है वो सेम जो बीज दिए थे मटर के बीज के ना, उससे क्वेश्चन आता है कैसे कि कैसे उसका आपस में कैसे पौधा जो है बौना होता है, कैसे पौधा जो है लंबा होता है, इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन आता है जो कि मैं डील कर चुका हूं बच्चा। ठीक है, क्लियर हुआ। अब इससे क्वेश्चन कैसे आया देख लेते हैं भाई। वो बोलता है कि कैसे, हाँ देखो इंपॉर्टेंट टॉपिक देख लो अध्याय पंद्रह का, जीव में समान समानता में विभिन्नता होती है, ठीक है। मेंडल का योगदान क्या था सर, उसके बारे में पूछ सकता है। और मेंडल के प्रयोगों के परिणाम क्या हुआ, बैंगनी और सफेद फूल में क्या, पौधों में क्या अंतर आया था, ये सब के बारे में मेंडल के नियम क्या बोलता है, और सिकल सेल में क्या क्या अनुवांशिकी का क्या क्या रखा है, और मनुष्य में लिंग का निर्माण कैसे होता है, कैसे वाई गुणसूत्र एक्स गुणसूत्र होती है, तेईस जोड़ा गुणसूत्र होने पर ये दो नंबर का क्वेश्चन ये पूछ देता है, है ना, गुणसूत्र होती है, ठीक है बच्चा। और कारक कौन होता है सर, कारक होती है कौन सा, एक्स गुणसूत्र, एक्स गुणसूत्र जिसको किसमें पाया जाता है भाई, बॉयज या फिर बोलूं मैं अगर तो मेल में पाया जाता है, ठीक है। और X Y sorry Y Y बोलते हैं, ये किसमें पाया जाता है भाई, ये होती है फीमेल में, ठीक है। और कैसे लिंग का निर्धारण होता है बच्चा, वो इसके लिए कारक होती है सर एक्स गुणसूत्र ही कारक होती है, इसके बारे में चर्चा कर चुका हूं भाई, ठीक है। तो ये आ जाता है सर, ये सब क्वेश्चन जो है इजी है। ये कहाँ से आया सर, ये आता है आपका चैप्टर नंबर 15 से। तो हमने भाई Biology भी पूरा डिस्कशन कर रखा है भाई, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लेना है, ज़्यादा टाइम नहीं देना है, आपको सिर्फ रिवीजन करना है बच्चा, हंड्रेड परसेंट आपको तैयारी करके जाना है। ये क्विक रिवीजन से आपको ये समझ में आ गया सर कैसे सीक्वेंस में बढ़ना है, आप बिल्कुल अच्छे तरीके से कर सकते हैं इसको बच्चा, आप अच्छे से इस सब चीज़ को एक्सप्लेन कर सकते हैं, अच्छे से डायग्राम बना सकते हैं। मैं आपको मुख्य फोकस किया डायग्राम पे, डायग्राम पे जोर दीजिए, क्योंकि Biology का आपको अगर मिल रहा है पच्चीस नंबर आपको, तो सिर्फ और सिर्फ अच्छा डायग्राम, शुद्ध डायग्राम बोले तो चित्र बनाने से ही आपको अच्छा मिलेगा मार्क्स। और साथ में जो कुछ कुछ क्वेश्चन कराया था मैं, जिसको आप देखकर भी आए होंगे, अगर नहीं भी देखे होंगे तो टाइम निकालिए और बिल्कुल हमारे प्लेलिस्ट तैयार है, उसमें जाके आप देख सकते हैं दो नंबर एक नंबर क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, कितना इंपॉर्टेंट है ये देख सकते हैं। ठीक है बच्चा, यहाँ तक की बात समझ में आई। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि ये जो क्विक रिविजन से आपको काफ़ी हद तक बेनिफिट मिला होगा, कैसे Biology क्वेश्चन आता है सर, किसी कितना कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, और कुछ रह भी गया होगा बच्चा, तो ये सोच के चलिएगा कि सर ने पहले भी कराया है, उसमें से बहुत सारी चीज़ें मैं कर लूंगी या फिर कर लूंगा, तो आप ये सोच के चलिए। और अगर कर भी लिए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं ये बोलना चाहूँगा मन में पॉजिटिव लाइए और पॉजिटिविटी के साथ पढ़ते रहिए बच्चा, है ना। पॉजिटिव जो आप अप्रोच करेंगे, है ना, पॉजिटिव जो अप्रोच करेंगे आज, आपका जो माइंडसेट है, जो आज का ट्वेल्थ मार्च में आपका जो माइंडसेट है बच्चा, है ना, माइंडसेट है, वो बिल्कुल कुछ देर बाद, अभी नहीं तो बाद में अगर कभी भी आपको क्या लगने लग जाए, नेगेटिव फीलिंग आए होने लग जाए या तो फिर डर लगने लग जाए, तो ये सोचिएगा क्योंकि आप पूरे साल भर पढ़ लिए हैं, आपने दो पिछले दो महीने में अच्छे से पढ़ रखा है, क्या अभी वो मौका है कि आपको डर कर हार मानना है? नहीं, आपको डर को भगा के आत्मविश्वास के साथ काम करना है और जो सफलता है वो एक दिन बाद आपको परफॉर्मेंस देने के बाद मिलने वाली है। तो घबराना नहीं है। मैं इतना दिन तक कर ली, मैं इतना दिन तक कर लिया, अब मैं फाइनली क्या करूंगा, मैं परफॉर्मेंस देने वाला हूं सर, तो मुझे कोई घबराने की जरूरत नहीं है। ये सोच के चलना है बच्चा, तब जाके आपको सफलता जो है, आपको क्या होगा भाई, सफलता जो है आपको तुरंत मिलेगी बच्चा, और अच्छे से मिलेगी। क्योंकि घबराओगे तो आपको आपका ही नुकसान मिलेगा घबराने से, लेकिन सफलता प्राप्त करना है तो घबराना नहीं है। अगर कुछ बच्चों को लगता है कि सर मैं ये क्या नहीं कर पा रहा हूँ, ये चैप्टर नहीं कर पा रहा हूँ, ये चैप्टर नहीं हो रहा है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बाकी जो चैप्टर है उसको जबरदस्त तरीके से करिए। जो जबरदस्त तरीके से करोगे उसमें कॉन्फिडेंस भी मिलेगा आपको, आत्मविश्वास भी बढ़ेगा, और आत्मविश्वास, उसी आत्मविश्वास जो है आपको तीन घंटे के एग्जाम में काम आएगा। और मैं ये बोलना चाहूँगा बच्चा, और इसके बाद तो मेरा आज वीडियो नहीं आने वाला, आपके लिए बस यही था। तो मैं ये बोलूँगा कि इतने दिन तक आप हमसे जुड़े थे, इतना दिन तक आपने हमसे पढ़ा है, तो मैं दावा भी करता हूं आपको कि आपके मन में अगर पॉजिटिविटी आती है, है ना, और अगर आप अच्छे परफॉर्मेंस करते हैं तो बिल्कुल आप फेल कभी नहीं होंगे। जो बच्चे सोचते हैं कि फेल हो जाऊंगा सर करके, तो उनके लिए बोलूँगा फेल होने लायक हमने नहीं पढ़ाया भाई, बिल्कुल आप पास होंगे। बस आत्मविश्वास बना कर रखिए, आत्मविश्वास बना कर रखिए और आत्मविश्वास के साथ काम करिए बच्चा, ठीक है। तो इसी आत्मविश्वास को लेकर मैं कल पहुंच रहा हूं, आप ये सोच कर चलिए कल एग्जाम हॉल में आपको परफॉर्मेंस देना है और आत्मविश्वास को क्या करना है भाई, हमेशा ऊंचा करके लिख के आना है। फिर बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताइएगा कैसे गए आपके एग्जाम। अगर आपको लगता है कुछ क्वेश्चन नहीं आ रहे सर, कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं सर, तो आप क्या करिए, वही फॉलो कीजिए जो मैंने स्ट्रेटजी में बताया था आपको कि जो क्वेश्चन आते हैं उसको करिए, नहीं तो फिर क्या करना है, सीक्वेंस से चलना जिंदाबाद, ठीक है बच्चा। तो चलो भाई मिलते हैं आप बाद में, तब तक के लिए all the very very best बच्चा। मेरे तरफ से आपको बेस्ट ऑफ लक और अपना विश्वास, आत्मविश्वास, पॉजिटिव अप्रोच के साथ आप जाइए और तगड़ा मेहनत करके और तगड़ा लिख के आके यहाँ पर अपना कमेंट बिल्कुल बताएं, ठीक है बच्चा। धन्यवाद।